Profit Loss के एक concept बच्चों को प्री के पेपर में सबस्जाद है परिशान करने वाले सवालों में से है आपने दो वस्तू खरीदी किसी भी दाम में खरीदने के बाद यदि उनको समान विक्रे मुल्ले पर बेचे आता है Two articles are sold at same selling price एक पे X percent profit हुआ दूसरे पे Y percent profit या loss हुआ Profit है तो positive लेंगे, loss है तो negative लेंगे तो overall समान पे जो आपको profit या loss percentage होगा वो 100X plus 5 plus 2XY upon 200 plus X plus 5 percentage होगा आप ratio से भी कर सकते हैं लेकिन वह calculation बढ़ जाएगा जैसे हैं इस हवाल देखो एक दुकांदार ने दो वस्तु में से प्रतेक को इतने में बेचा एक वस्तु पर 19 percent profit हुआ दूसरे पर 11 percent loss हुआ तो आप से पूछा profit है loss percent profit positive loss negative 200X plus Y X plus Y को वाला 19 minus 11800 हो गया plus 2XY, 19, 129, 418 upon 200 plus X plus Y, 19 minus 118 या 208 percent दे जाएगा पनल आंसर positive है तो profit आएगा मेरे दोस्तों को कि पोजिटीव ही value है यह जो 2 percent से कमाएगा तो 5 percent नहीं है D option answer यह वाला सवाल आप मुझे करके बताएगे